हेलो बच्चों, welcome to cherry aspirants. तो Jharkhand BEd की जो काउंसलिंग हुई थी 19 दिसंबर तक, उसका 20 दिसंबर को ही जस्ट एक बाद एक दिन बाद ही उनका प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट जारी हो चुका है और बच्चों को कॉलेज मिल चुका है। अभी वो 21 दिसंबर से वो एडमिशन कराने के लिए जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों, 25 दिसंबर एडमिशन का लास्ट डेट है। ये कोई ऑफिशियल नहीं है, अनऑफिशियल डाटा है 25 दिसंबर लास्ट डेट, क्योंकि ओरली वहाँ पर ranchiuniversity में बोला गया है, ये और पेपर में भी निकला था, ऑफिशियली ये पेपर निकला था, बट इसके इस काउंसलिंग के साइट पर कोई लास्ट डेट यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, ना ही कोई अलॉटमेंट लेटर ऐसा दिया गया है जिसमें लास्ट डेट एडमिशन का लिखा हो। बट अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि जिन बच्चों ने फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग को अटेंड करा था उनको कोई ना कोई कॉलेज अलॉट हुआ है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको बहुत सारे कॉलेज अलॉट नहीं हुए क्योंकि वहाँ सीट खाली नहीं थी, बट ऑलमोस्ट बच्चे जिन्होंने भी किया है उनको अटेंड हुआ है, यानी कॉलेज अलॉट हुआ है। क्यों? क्योंकि 13,600 बच्चे को ही दिया गया था कि आप काउंसलिंग करो, ठीक है, और 13,500 के आसपास सीट थे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बच्चे ने को सारे बच्चों को कॉलेज मिल चुका है। तो अभी हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर Jharkhand BEd का जो गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज 4 है, ठीक है, उन लोगों का कितना कट ऑफ गया सीएमएल Rank के अकॉर्डिंग, मतलब फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में कितना सीएमएल Rank है जिससे उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया। तो कैटेगरी वाइज देखेंगे दोस्तों, पूरी वीडियो में बने रहिए ताकि आपको second round of, round of counselling attend करना है कि नहीं करना है, और आपको प्राइवेट कॉलेज अगर अभी मिला हुआ है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप थम सकते हैं एडमिशन कराने के लिए कि हो सकता है 100 से 200 Rank तो पक्का जाता है सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में आगे, ठीक है, उस समय आपको हो सकता है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। तो चलिए देखते हैं कि कौन से गवर्नमेंट कॉलेज में हम लोग सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम ranchiuniversity में जाते हैं और वहाँ देखेंगे कि किस कैटेगरी के बच्चों को कितना उस उनको कौन से Rank पर उनको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुआ है। तो हम ranchiuniversity में आ गए हैं और गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज यहाँ पर दो दिख रहा है, देखिए एक है ये कांके वाला और एक है ये बरियातू, सिर्फ गर्ल्स ओनली, और ये है बॉयज़ ओनली। तो सबसे पहले बॉयज़ ओनली में जाते हैं दोस्तों। बॉयज़ ओनली में मैंने क्लिक किया है और इसके बाद आप देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहा होगा ये सीरियल नंबर है और ये सीएमएल Rank है, ठीक है, ये सीरियल नंबर, ये सीएमएल Rank. तो सीएमएल Rank 2 वाले, 4 वाले, 13 वाले, 21 वाले सभी ने सेलेक्ट करा है क्या, government teachers training college Kanke Ranchi को। और इन लोगों का जो अलॉटेड कैटेगरी है दोस्तों वो ओपन से हुआ है। देखिए ओपन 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 का मतलब हो गया जनरल कोटा से उनको सीट मिला है। तो मैं आपको बता दूं कि टोटल 100 सीट में से 40 सीटें जनरल की होती है, ठीक है। तो 40 सीरियल नंबर तक अगर आप देखेंगे तो आपको कट ऑफ पता चल जाएगा कि कितने सीएमएल Rank तक आपको यहाँ पर जनरल कोटा में सीट मिली हुई है। तो हम नीचे आते जाते हैं और 40 यहाँ पर आपको दिख रहा है, 40, 40 सीरियल नंबर में कितना Rank दिख रहा है, 228, यानी जिसका भी सीएमएल Rank 228 है और वो जनरल कोटा से बिलोंग करते हैं या नहीं भी करते हैं तो जनरल से उनको 228 सीएमएल Rank तक ही सीट मिला है। यानी आपका सीएमएल Rank 228 है तभी आपका government teachers training college Ranchi में एडमिशन हो पाएगा फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो इतना कट ऑफ गया है। जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो ईडब्ल्यूएस वाले थोड़ी बाजी मार लेते हैं, भले वो जनरल कैटेगरी से होते हैं उसके बावजूद, क्योंकि आप ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में देखो तो यहाँ पर 10 सीट होता है, 10% सीटें ईडब्ल्यूएस की होती है, तो 100 सीट में से आपका कितना हो गया 10 सीट। अब 10 सीट में देखिए लास्ट में ईडब्ल्यूएस का कितना अलॉट हुआ है तो 619। देखिए दोस्तों वहाँ 200 कुछ था और यहाँ 619, और दोनों जनरल कैटेगरी की ही सीटें हैं, बस ईडब्ल्यूएस यहाँ पर है। तो लगभग लगभग कितना 3 गुना का अंतर है, मतलब ईडब्ल्यूएस से जो बच्चे आते हैं उनके लिए ये थोड़ा सा फ़ायदेमंद हो जाता है। यहाँ पर कट ऑफ थोड़ा सा हाई गया है, यानी 600 के आसपास 619 जिसका सीएमएल Rank है उनको भी मिलेगा। ठीक है, एसटी एससी की बात करें दोस्तों तो एससी का जो लास्ट गया है आप देख सकते हैं यहाँ पे कि एससी यहाँ पर है। ठीक है, इसको एससी कैटेगरी से ये कॉलेज अलॉट हुआ है, उनका लास्ट गया है 856 सीएमएल Rank. यानी अगर आपका सीएमएल Rank 800 के बाद 900 और 1000 यानी 1000 तक भी है तो आपको सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में सीटें मिल सकती है। ठीक है, इसके जस्ट बाद आते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको दिखा, आपको लग रहा होगा सर सीटें कैसे मिल सकती है जब अभी सब बुक हो गई। नहीं, सीटें बुक नहीं, अभी जितने लोग गए हैं एडमिशन कराने के लिए ज़रूरी नहीं कि सब लोग कराएंगे। मैं वहाँ पर पढ़ चुका हूँ, मैंने देखा है फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में लगभग लगभग 20 से 22 सीटें फर्स्ट राउंड के बाद भी बच जाती है। मतलब वहाँ पर 60% स्टूडेंट, 55% स्टूडेंट ही फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में एडमिशन कराते हैं। अपना अपना रीज़न है, इसीलिए नहीं कराते। कुछ लोगों को हायर डिग्री करना है, कुछ लोगों को नहीं करना है, ऐसे ही फॉर्म भर दिया था, ऐसे ही आ, उन्होंने कर दिया था, तो ऐसा होता है। अगर एसटी कैटेगरी की बात देखें दोस्तों तो एसटी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा हाई रैंक तक गया है। देखिए यहाँ पर एसटी कैटेगरी में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये 2901 रैंक जिसका एसटी कैटेगरी में है उसका पूरे झारखंड का टॉप मोस्ट जो government teachers training college GTTC Ranchi है उनको मिला हुआ है। तो ये काफ़ी बड़ा रैंक है। सीएमएल Rank 3000 के आसपास होने के बावजूद यहाँ पर जीटीटीसी रांची अलॉट हुआ है। अगर इसके जस्ट नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको बीसी वन कैटेगरी में बहुत ज़्यादा रैंक देखने को नहीं मिलेगा। पीसी वन कैटेगरी में मात्र दो सौ चौरासी जिसका है, ठीक है, उसका ही सीएमएल Rank दो सौ चौरासी उसका ही यहाँ पर सीट अलॉट हुआ है। बीसी टू की कैटेगरी में अगर आप देखें दोस्तों तो लास्ट में बीसी टू में आपको दिखेगा तीन सौ बहत्तर, तो कोई ज़्यादा अंतर नहीं है बीसी वन और जनरल में, एकदम नौ के बराबर अंतर है, दो बीस तीस रैंक का अंतर है। तो इनकी जो कट ऑफ है वो लगभग लगभग एक जैसी है सीएमएल Rank की।
चलिए इसके बाद हम लोग चलते हैं government women teachers training college Bariatu Ranchi में, ठीक है। और वहाँ पर देखते हैं कि किस कैटेगरी के बच्चों का कितना उनका क्या रहा, कट ऑफ रहा। तो हमने government women teachers training college Ranchi को सेलेक्ट कर दिया है और यहाँ पे आप साइट में भी जाके देख सकते हैं, बट यहाँ पे मैं समझा के आपको बता रहा हूँ तो ज़्यादा अच्छा लगेगा <laughs> सुनने में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो भी जेन्युइन कमेंट हो, जो भी आपको पूछना हो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि सी एम एल Rank जो 8 है, 10 है, 19 है, 36 है, वो सब सबने सारे फीमेल कैंडिडेट हैं और उन्होंने सेलेक्ट करा है कहाँ पर, government teachers training college Ranchi Bariatu Ranchi को, ठीक है, जीटीटीसी बरियातू रांची को। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो ओपन के थ्रू जो आप 40 नंबर में आएंगे दोस्तों, सीरियल नंबर 40 में, उसी से आपको पता चल जाएगा कि कितना कट ऑफ गया। तो दो सौ अंठावन मतलब जिसका C M L rank 258 है और वो गर्ल्स कैंडिडेट है, ठीक है, तो उसका सी एम एल Rank यहाँ पर है, तब उनका जीटीटीसी बरियातू रांची मिला हुआ है, ठीक है। उसके जस्ट नीचे अगर आप आएंगे दोस्तों तो ई डब्ल्यू एस वाले बच्चों का जो सी एम एल Rank है, ठीक है, वो कितना है, 1442। तो ये बहुत बड़ा नंबर है किसी जनरल कैटेगरी के बच्चों के अकॉर्डिंग, तो ये काफ़ी बड़ा नंबर है दोस्तों। और ई डब्ल्यू एस वाले यहाँ पर बाजी मार लिए जनरल होने के बावजूद। जस्ट इसके नीचे आएंगे तो एस सी कैटेगरी के बच्चों का जो कट ऑफ है दोस्तों वो सी एम एल Rank के according S T category, S C category के बच्चों का यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये है, और इसका कितना है 4125। तो मतलब लगभग लगभग 4125, साढ़े चार हज़ार सीट जिसका है उसको भी एससी में मिला हुआ है, ठीक है। जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो एसटी कैटेगरी में आपको दिखेगा यहाँ पर कि एसटी कैटेगरी का जो सबसे लास्ट गया है वो 2406 Rank तक लास्ट गया है, ठीक है। और इसके नीचे आते हैं तो बी सी वन में बहुत ज़्यादा सीट नहीं रहती, ठीक है। और बहुत बी सी वन के अकॉर्डिंग देखें आप तो ये बी सी वन रहा और चार सौ सत्तावन यहाँ पर सीटें सी एम एल Rank जिसका है वो, और अगर आप बी सी वन कैटेगरी में अगर आप फीमेल हैं तो आपका चांसेस यहाँ पर बन सकता है, ठीक है। आपका 500 Rank के आसपास भी है, 550 है, तो आप सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ सीट थोड़ी वैकेंट होती है तो इसमें आपका हो सकता है एडमिशन। तो चलिए बी सी टू की अगर आप बात करते हैं तो बी सी टू में 543 रहा। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों government teachers training college Hazaribagh की। तो यहाँ पे हम जाएंगे सबसे पहले government teachers training college Hazaribagh के लिए मैं वी वी you select करूंगा, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग, और उसके बाद मैं जी टी टी सी सेलेक्ट करूंगा यानी government teachers training college Hazaribagh. तो कहाँ है जी टी टी सी, यहाँ देखेंगे, ये देखिए आपको दिख रहा है गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट किया और इसके बाद आ गया यहाँ पे। तो गवर्नमेंट आपने देखा दोनों रांची में किस तरह से कट ऑफ थे, यहाँ पर भी अच्छा खासा कट ऑफ होगा क्योंकि यहाँ पर क्या है बाय कोऑर्डिनेशन क्या बोलते हैं, को एजुकेशन है, वो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों पढ़ते हैं, मेल और फीमेल। तो इसीलिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये सी एम एल Rank है। और इसका जो 40 नंबर में डायरेक्ट हम लोग देखते हैं कि 40 नंबर में यानी 40 सीरियल नंबर में कितना सी एम एल Rank गया है, तो 222 यहाँ पर भी बहुत कम गया है दोस्तों। अगर आप देखें तो ये government teachers training college Ranchi और government teachers women teachers training college Bariatu Ranchi, उनसे भी यहाँ पर कम गया है 222, क्योंकि यहाँ लड़के और लड़कियाँ दोनों पढ़ते हैं। जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो आपको देखने को मिलेगा ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का सबसे लास्ट जो 10वें नंबर पर बच्चा है उसका 1081 Rank तक गया है। अगर उसका सी एम एल Rank 1081 है, ठीक है, 1881 है, और वो क्या है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करता है और जनरल से है, तो यहाँ पर सीट मिलने की चांसेस बनती है। जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो आपको मिलेगा एस सी कैटेगरी में कितने सारे बच्चों का है, तो एस सी कैटेगरी में जी टी टी सी हजारीबाग में जो गया है वो गया है आपका यहाँ पे। जस्ट इसके नीचे देखते हैं एससी कैटेगरी में तो नौ सौ बासठ सी एम एल Rank तक गया है। और इसके बाद हम लोग देखेंगे एसटी कैटेगरी में दोस्तों, तो एसटी कैटेगरी में आपको लास्ट में दिखेगा, इसका भी लगभग दो से तीन हज़ार पार होगा देखिएगा। तो ये दो चार हज़ार दो सौ चौहत्तर सी जिसका सी एम एल Rank है और वो एसटी कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है, तो क्या होगा बताइए, उनका एडमिशन जीटीटीसी हजारीबाग में हो सकेगा। अब जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो बी सी वन फिर से रोएगा, क्योंकि बी सी वन को जनरल के अकॉर्डिंग ही समझा जा रहा है। यहाँ पर देखिए तीन सौ इकसठ है, थोड़ा सा अच्छा है, ज़्यादा है जनरल के अकॉर्डिंग, बट है बहुत ज़्यादा नहीं है। और बी सी टू कैटेगरी से अगर आप देखें तो बी सी टू से तीन सौ चार है। तो आप समझ गए होंगे कि हजारीबाग में किस तरह का कैटेगरी वाइज कट ऑफ रहा सी एम एल Rank को लेकर, ठीक है। अब जिस जस्ट लास्ट वाला कॉलेज जो है वो सिद्धू कानू मुर्मू यूनिवर्सिटी में government teachers training college Deoghar आता है। इसके थोड़े से Rank ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। देखो मैंने सिद्धू कानू मुर्मू यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करा, जस्ट इसके नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज, ठीक है, उस पर आए तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि इसमें थोड़ा सा कटअप ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे रांची के बाद हजारीबाग सेलेक्ट करते हैं और हजारीबाग के बाद देवघर सेलेक्ट करते हैं, या फिर देवघर में उनका घर होना चाहिए, उसी लोकेशन से बिलोंग करते तभी वहाँ पर सेलेक्ट करते। तो देखिए यहाँ पर नौ Rank, ग्यारह Rank इस तरह से आपका यहाँ पर गया हुआ है। और यहाँ जस्ट तो जस्ट नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि ओपन ओपन जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, वो चीज़ आपको चालीस तक दिखने को मिलेगा, चालीस सीरियल नंबर तक। तो यहाँ हम लोग चालीस सीरियल नंबर में आ चुके हैं, फोर्टी सीरियल नंबर में, और यहाँ कितना दिख रहा है three hundred forty five C M L rank, मतलब जिसका भी सी एम एल Rank three hundred forty five तक है, या अगली बार जब आप second round of counselling attend कीजिएगा और आपका तीन सौ साढ़े तीन सौ चार Rank तक भी है तो आप government women government teachers training college Deoghar में जा सकते हैं। आपका सीएमएल Rank की मैं बात कर रहा हूँ। ईडब्ल्यूएस वाले कैसे यहाँ पर बाजी मारे हैं, तो देखिए ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों के लिए जिसका सीएमएल Rank बारह सौ छियानवे है उनका भी यहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग देखते हैं एससी कैटेगरी के बच्चों के लिए, तो एससी कैटेगरी के बच्चों के लिए जो जिसका one four eight four CML rank है उन बच्चों का यहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। जस्ट इसके नीचे आते हैं दोस्तों तो एसटी कैटेगरी के बच्चों को देखते हैं तो एसटी कैटेगरी में काफ़ी यहाँ पर गया होगा, देखिएगा यहाँ पर देखिए चार हज़ार चार सौ पंचानवे, मतलब काफ़ी बड़ा नंबर है ये, काफ़ी ज़्यादा सीएमएल Rank है, मतलब जिसका साढ़े चार हज़ार Rank भी है, ठीक है, उनका भी गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। बाय the way उनको क्या होना है, एसटी कैटेगरी में रहना है तब, यानी एसटी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तब। बीसी वन का फिर वही जनरल वाला हाल थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, तो बीसी वन का सबसे लास्ट गया है दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए ये बी सी वन है और यहाँ पर गया है चार सौ इक्यावन सी एम एल Rank, तो बहुत ज़्यादा नहीं है, बट हाँ हमने कहा था आपको वीडियो में कि पाँच सौ के आसपास सी एम एल Rank का जिसका भी है उसको मिल जाएगा। बी सी टू कैटेगरी का देखते हैं तो चार सौ तिरपन सी एम एल Rank वाले बच्चे का भी क्या हुआ है, government teachers training college Deoghar allot हुआ है। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, पूरी तरह से government teachers training college Ranchi देखा, रांची का बॉयज़ ओनली गर्ल्स ओनली देखा, ठीक है, और उसके बाद हजारीबाग का देखा और फिर देवघर का देखा। तो सारे का देखने के बाद आपको समझ आ गया होगा कि कितने सीएमएल Rank का आप तक आपका है, उसके अकॉर्डिंग आपको seat allotment government teachers training college में मिल सकता है चारों में, ठीक है। और सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग आप जरूर अटेंड करें, अगर आप प्राइवेट में लिए हैं या सेमी गवर्नमेंट में एडमिशन नहीं कराना चाहते तो second round of counselling attend कीजिए। और हाँ, अगर आपका Rank लाई कर रहा है दोस्तों, अभी जो आप कटअप देखे उसके अकॉर्डिंग दो सौ ज़्यादा या तीन सौ ज़्यादा, तभी आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस है। पाँच सौ या पाँच सौ से ज़्यादा अगर लाई कर रहा है यहाँ के कटऑफ के अकॉर्डिंग, तो फिर आपको सॉरी टू से बट कहना पड़ेगा कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पे मिलने से आप वंचित रह जाइएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मस्त रहिए और हाँ, आप आराम से एडमिशन कराइए। जो भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नए एपिसोड में। धन्यवाद, बाय बाय।